अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके साथ share करूंगी chocolate chip cookie cake की recipe. थोड़ी सी डिफरेंट recipe है लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है और बहुत आसान है बनाने में। इसको आप किसी भी ओकेजन पे बना के इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चीनी लेंगे। ब्राउन शुगर और वाइट शुगर मैंने हाफ़ हाफ़ कप ईच ली है, दोनों पिसी हुई चीनी है। बटर हमें चाहिए हाफ़ कप, ये रूम टेम्परेचर पे बटर है। इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से हमने बीट कर लेना है यहाँ तक कि इसकी कंसिस्टेंसी क्रीमी हो जाए। दो से तीन मिनट बीट करने के बाद इसमें हम एक अदद अंडा शामिल करेंगे। अंडा मैंने रूम टेम्परेचर पे लिया है और साथ साथ इसको हम बीट करते जाएंगे और साथ साथ मैं साइड्स को स्क्रेप करती जाऊंगी ताकि अच्छी तरह से सारा बैटर बीट हो जाए। अब इसमें हम वनीला एसेंस डालेंगे। वन टीस्पून मैंने वनीला एसेंस लिया है, ये भी इसमें शामिल करेंगे और इसको और हम बीट करते जा रहे हैं। ठीक है, ये हमारा मिक्सचर बीट हो चुका है। अब हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स लेंगे जिसमें मैदा है वन एंड हाफ़ कप, इसके साथ ही बेकिंग पाउडर है वन फोर टी स्पून और बेकिंग सोडा है हाफ़ टी स्पून। ये दो चीज़ें भी हम मैदे में शामिल कर देंगे। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से हमने छान लेना है। अब इसमें मैं नमक डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून, क्योंकि नमक थोड़ा सा मोटा होता है, ये सही से छनता नहीं है। अब इस मैदे को हमने मिक्स कर देना है। जो हमने अंडा और बटर बीट किया था उसमें सारी चीज़ें डाली थी, इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से हमने फ़ोल्ड कर देना है। ठीक है, ये देखें बिल्कुल जैसे cookie का मिक्सचर बनता है वैसा मिक्सचर बन गया है। अब इसमें हम chocolate चिप्स ऐड करेंगे। chocolate चिप्स मैंने ली हैं एक कप से थोड़ी सी कम ली हैं, थोड़ी सी मैं रख लूँगी बाद में गार्निशिंग के लिए, तो सारी हमने नहीं डालनी, थोड़ी सी रख देनी है। बस इसको हम स्लाइटली मिक्स कर देंगे तो ये हमारा cookie cake मिक्सचर तैयार हो चुका है। अब हमें चाहिए एक बेकिंग पैन। मैंने स्क्वायर पैन लिया है आठ बाय आठ इंचज़ का, उसको मैंने ग्रीस कर दिया है, वैक्स पेपर लगा दिया, ऊपर से दोबारा ग्रीस कर दिया है। इसमें हम ये सारा मिक्सचर डाल के अच्छी तरह से स्प्रेड कर देंगे। इसी मिक्सचर से आप सिर्फ कुकीज़ बनाना चाहते हैं तो कुकीज़ भी बना सकते हैं। जस्ट आपने स्पून करना है इस मिक्सचर को अलग अलग थोड़े थोड़े डिस्टेंस से और इसको बेक करेंगे तो वो थोड़े से फ्लैट हो जाएंगी, कुकीज़ तैयार हो जाएंगी। ऊपर से हमने गार्निश किया है बाकी जो रिमेनिंग chocolate चिप्स है उससे, और उसको बेक करेंगे 170 डिग्री सेल्सियस पे 25 टू 30 मिनट्स के लिए। ठीक है, ये तैयार हो चुका है। इसको मैं स्क्वायर्स में कट कर देती हूँ। आप इसको एज it is भी सर्व कर सकते हैं। मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ chocolate सॉस। इसके अलावा आप आइसिंग भी प्रिपेयर करके वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको चेक करवा देती हूँ। ये देखने में बिल्कुल cookie का टेक्सचर है, लेकिन इसको हमने केक की शेप में बनाया है, तो आप किसी भी ओकेज़न पे इसको सर्व कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा recipe. अगर ये recipe आपको पसंद आई है तो लाइक कीजिए, share कीजिए। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।